Let's synchronize.
दोस्तों सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को और दबाएं बेल आइकन को सबसे पहले लेटेस्ट वीडियो अपडेट्स पाने के लिए। हेलो दोस्तों, मैं हूं पविंदर और स्वागत है आपका मेरे नेक्स्ट वीडियो ट्यूटोरियल में। तो दोस्तों हम सीख रहे हैं php framework Laravel के बारे में। तो आइए चलिए दोस्तों आज सीखते हैं हम किस तरह से laravel में Edit और अपडेट request को हैंडल कर सकते हैं। तो आइए चलिए सीखते हैं। तो लास्ट वीडियो में दोस्तों मैंने आपको रिसोर्सफुल राउटिंग के बारे में सिखाया था कि किस तरह से हम राउट्स यहाँ पे सेट कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे बताया था कि एक रिसोर्स जैसे पोस्ट रिसोर्स है, इसको मैनेज करने के लिए, इसको हैंडल करने के लिए इतने सारे राउट्स हम सेट करते हैं। तो बजाय laravel जो शॉर्टकट प्रोवाइड करता है हम उसका यूज़ कर सकते हैं। तो बेसिकली अगर कहा जाए तो ये सारे जो राउट्स हैं वो equals to this particular one route जो हम यहाँ पे सेट करते हैं, ठीक है। तो जैसे मैंने कहा कि हमने अपडेट या Edit अगर पोस्ट को करना है तो किस तरह से करेंगे, तो मैंने यहाँ पे राउट सेट किया है। देखिए route with the get request post और post identifier which is the ID, जो आईडी होगी पोस्ट की, ठीक है। ये एज ए वाइल्ड कार्ड यहाँ पे एक्सेप्ट की जाती है, हम इसको एज ए वाइल्ड कार्ड यहाँ पे पास कर रहे हैं। और then Edit, तो post slash I D slash edit, जब इस यूआरएल इस राउट को हिट करोगे आप, ठीक है, तो वहाँ पे उस टाइम पे हमने क्या किया है, पोस्ट कंट्रोलर जो हम यहाँ पे पोस्ट कंट्रोलर कॉल किया है और उसके अंदर कौन सा मेथड कॉल होगा, उससे Edit मेथड कॉल होगा, ठीक है। तो ज़रा हम ज़रा पोस्ट कंट्रोलर यहाँ पे ओपन कर लेते हैं। तो यहाँ पे Edit मेथड पे जब आऊँगा तो Edit मेथड तो अभी एम्प्टी है, तो इस टाइम पे मैं सिंपली क्या कर देता हूँ, रिटर्न करवा देता हूँ यहाँ पे एक वैल्यू जैसे टेस्ट, कि जब हम इस यूआरएल इस राउट को यहाँ पे हिट करेंगे, हम एग्जैक्टली इस पॉइंट पे यहाँ पे हिट कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं। तो जब अगर सही तरीके से कर रहे हैं तो that means हमें ये एज इन वैल्यू आउटपुट यहाँ पे मिलनी चाहिए। तो ज़रा मैं यहाँ पे राउट यूआरएल यहाँ पे हिट करता हूँ, पोस्ट स्लैश वन जो आईडी है स्लैश Edit. तो जब मैं इस तरह से इसको हिट कर रहा हूँ, ये देखिए हमें value test as an output यहाँ पे मिल रही है। That means हम करेक्टली उसको यहाँ पे हिट कर पा रहे हैं जो राउट्स हमने सेट किए हैं, ठीक है। तो इस टाइम पे सिंपली अभी मुझे क्या करना है, यहाँ से व्यू कर कॉल करवाना है, क्योंकि अभी हमें Edit के लिए फॉर्म यहाँ पे अपडेट चाहिए, ठीक है, जिसमें हम जो है अपना डेटा जो है पोस्ट करवा सकें, ठीक है, अपडेट करवा सकें। तो हमें यहाँ पे फॉर्म की ज़रूरत है। तो इसके लिए मैं यहाँ पे व्यू कॉल करता हूँ, क्या पोस्ट पोस्ट के अंदर डॉट Edit, ये फाइल हम यहाँ पे कॉल करेंगे, ठीक है। पोस्ट हमारे पास डायरेक्टरी है, रिसोर्स में जाऊंगा, व्यूज़ में पोस्ट डायरेक्टरीज के अंदर हमें Edit, हमने एक और फाइल बनानी है, अभी क्रिएट और इंडेक्स दो फाइल हैं। तो मैं यहाँ पे एक नई फाइल बना देता हूँ, सेव कर देते हैं इसको, और इसको नाम हम देते हैं यहाँ पे जैसे मैंने मेंशन किया है वहाँ पे Edit।
ओके, सेव कर दिया। और अभी तक जैसे मैंने कहा कि हमने क्रिएट और इंडेक्स इन दोनों में जो है देखिए एच टी एम एल सारी की सारी जो है रिपीट हो रही है, ये देखिए। तो बजाय इसको इस तरह से रिपीट करने के बजाय हम क्या कर देते हैं, हम एक लेआउट फाइल यहाँ पे बना देते हैं। मैंने इस चीज़ पहले भी आपको सिखा दी है स्टार्टिंग में ही। इसका बेनिफिट ये रहता है कि आपकी जो एच टी एम एल कॉमन जो एच टी एम एल है वो रिपीट नहीं होगी हर पेज में, जिससे ब्रेक डाउन नहीं होती है फंक्शनैलिटी। तो इसके लिए ये चीज़ बहुत बहुत ज़रूरी है, ठीक है। सो हम यहाँ पे बाहर layout dot blade dot file बना सकते हैं। आप इसके नाम ये ज़रूरी नहीं है कि यही रखिए, आप अपने हिसाब से कोई भी नाम यहाँ पे चूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो ये बना दी हमने फाइल। तो अभी हमारा जो जो मेन लेआउट है, जो एच टी एम एल मुझे चाहिए वो मैं यहाँ से उठा लेता हूँ। क्रिएट ये जो फाइल है कॉपी कर दिया यहाँ से और यहाँ पे इसको पेस्ट कर दिया। अब इसमें से मुझे क्या चाहिए, ये सारी चीज़ें नहीं चाहिए, ठीक है। जैसे कंटेनर तो चलिए हम रख देते हैं, ये ये जो है कॉमन है जो हर फाइल में रिपीट होगी, तो इसको हर जगह पे मैंने रखने के बजाय मैं सिंपली इसको यहीं पे रख देता हूँ लेआउट फाइल के अंदर। और यहाँ पे देखो दो तरीके हैं आप सेक्शन को कॉल करने के लिए, या तो आप इस तरह से सेक्शन यहाँ पे बनाइए एट सेक्शन और सेक्शन का नाम दे दीजिए कंटेंट, ठीक है। और यहाँ पे डालिए डिस्प्ले करवाने के लिए एट शो, या तो आप इस तरह से लिखिए, या दूसरा तरीका है yield method at Y I E L D yield, और उसके बाद आएगा आपके सेक्शन का नाम, ठीक है, कंटेंट, ठीक है। आप इसको जो है डॉक्यूमेंटेशंस में जाके चेक कर लीजिए, इनमें दोनों में क्या डिफरेंस है, ठीक है। तो ये इस तरह से भी आप इनका यूज़ कर सकते हैं, दोनों में ज़्यादा कोई फ़र्क नहीं है, ठीक है। ये अपनी कन्वीनियंसी कन्वीनियंसी के हिसाब से आपको जो बेटर लगता है वो आप यहाँ पे रख सकते हैं। सो एट यील्ड कंटेंट, अब इस सेक्शन के अंदर हम जो है यहाँ पे कंटेंट अपना कॉल करवाएंगे जो इस एडिट फाइल के अंदर हम रखना चाहेंगे। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, सेक्शन को एक्सटेंड करेंगे, कौन सा, ओहो अभी हमें एट एक्सटेंड्स करना है किसको, लेआउट फाइल को, क्योंकि हम उसका टेम्पलेट यहाँ पे यूज़ करना चाहते हैं। देन हम यहाँ पे सेक्शन डिफाइन करेंगे किस चीज़ के लिए, कंटेंट के लिए, ठीक है। मैंने ये चीज़ आपको पहले सिखाई है, आप ब्लेड टेम्पलेट वाली जो वीडियो है बनाई है वहाँ पे जाके इस चीज़ को चेक कर सकते हैं, ठीक है। ये देखिए अब कितना बेटर है कि हमारी एच टी एम एल जो भी यहाँ पे है, ठीक है, यहाँ पे जो डिफाइन किया वो मुझे दोबारा यहाँ पे डिफाइन नहीं करनी पड़ेगी। ये इसका बेनिफिट मैंने आपको सिंपली ये बताया था। अब देखिए एक इंडेक्स फाइल है, यहाँ पे भी एच टी एम एल मैंने रखी है, और एक ये क्रिएट फाइल है, यहाँ पे भी मैंने एच टी एम एल रखी है। देखिए इसकी जो स्टाइल शीट है मैंने यहाँ पे तो डिफाइन कर ली, लेकिन इंडेक्स फाइल में ये चीज़ नहीं रखी है, तो स्टाइलिंग जो है यहाँ पे नहीं आएगी। और यहाँ पे ये जो क्रिएट फाइल है यहाँ पे तो ये आ रही है। तो इससे इस तरह से ये फंक्शनलिटी ब्रेक ना हो तो जो आपका कॉमन पार्ट है वो उसको एज ए टेम्पलेट यहाँ पे अपनी फाइल में रख सकते हैं और वहाँ से फिर इसको कॉल कर सकते हैं। ये बहुत एक बेटर अप्रोच है। हम इस आने वाली वीडियो सीरीज़ में ये चीज़ देखेंगे और भी इस चीज़ को किस तरह से इम्प्रूव किया जा सकता है। हम header section, footer section, head section को भी अगर जो है डिफरेंटली ऐड करना है टेम्पलेट में तो वो कैसे कर सकते हैं। ठीक है, फिलहाल आप इस तरह से इसको यूज़ कीजिए, इसमें कंफ्यूज होने वाला इतना ज़्यादा कुछ नहीं है। ठीक है, तो हम ब्लेड फाइल को यहाँ पे बंद कर लेते हैं और क्रिएट फाइल को भी बंद कर देते हैं। और सबसे पहले देखिए, अब अगर ये चीज़ यहाँ पे हिट हो रही है, व्यू हमारा कॉल हो रहा है, तो हम यहाँ पे करेंगे एडिट पोस्ट, पोस्ट नहीं एक पोस्ट है, और क्लास इसको क्या दें, एच टू। ठीक है, देखते हैं रिफ्रेश करके, तो हमें ये टाइटल जो है एज एन आउटपुट यहाँ पे मिलना चाहिए जो हमने सेट किया है। देखिए एडिट पोस्ट स्टाइल होके आ गया, ऑटोमेटिकली सेंटर में भी ये चीज़ आ गई है क्योंकि हमने ये बूटस्ट्रैप यहाँ पे फाइल यहाँ पे कॉल करवाई है। ये देखिए, ठीक है, मैंने ये लास्ट वीडियोस में भी ये चीज़ बताई थी, बूटस्ट्रैप का सिंपल स्टाइलिंग के लिए हमने यूज़ किया है। तो अब हमें चाहिए यहाँ पे फॉर्म। ठीक है, फॉर्म हमारे पास बना हुआ है, क्रिएट वाली फाइल में हमारे पास यहाँ पे फॉर्म है, तो हम इसी फॉर्म को यहाँ से उठाएंगे और कॉपी कर लेता हूँ। ठीक है, और यहाँ पे पेस्ट कर लेता हूँ क्योंकि हमारे पास फॉर्म में ज़्यादा कुछ चेंजेस नहीं होंगे। तो ये जो फॉर्म मैंने वहाँ पे बनाया है ये फॉर्म मैं यहाँ पे भी रख देता हूँ, रिफ्रेश करता हूँ तो हमारा जो फॉर्म है यहाँ पे आ जाना चाहिए। ये देखिए post title, description, create post के बजाय हम यहाँ पे कर देते हैं update post. Okay, that's it. लेकिन अब देखिए यहाँ पे क्या चीज़ मिसिंग है। सबसे पहली बात तो जैसे आप पोस्ट को अपडेट करें, दैट मीन्स ये जो टाइटल और डिस्क्रिप्शन है, ठीक है, ऑटोमेटिकली फिल्ड होने चाहिए, क्योंकि जैसे इस पोस्ट को अगर आप हिट कर रहे हैं तो यहाँ के जो इस पोस्ट की जो टाइटल और जो डिस्क्रिप्शन है ऑलरेडी यहाँ पे फिल होनी चाहिए। ठीक है, जो ऑलरेडी पहले एग्जिस्ट करती है। तो उसमें फिर जो चेंजेस करेंगे उसमें हम जब यहाँ पे इसको फॉर्म को सबमिट करेंगे तो वो नई चेंजेस के साथ वैल्यू जानी चाहिए। ठीक है, तो अब हमें यहाँ पे वैल्यू चाहिए। ठीक है, तो इसके लिए हम दोबारा जाते हैं पोस्ट कंट्रोलर में, एडिट में। तो जैसे मैंने आपको कहा था कि ये जो वाइल्ड कार्ड, ये जो वैल्यू है एज ए वाइल्ड कार्ड यहाँ पे पास होती है और हम इसको डायरेक्टली यहाँ पे ग्रैब कर सकते हैं एडिट फंक्शन के अंदर। तो मैंने यहाँ पे वेरिएबल यूज़ किया है आईडी। ये देखिए, मैं अभी इसको बताता हूँ, मैं यहाँ पे इसको रिटर्न करवा देता हूँ डॉलर आईडी, तो आपको क्लियर हो जाएगा कि ये जो वैल्यू हम यहाँ पे पास कर रहे हैं ना, ये वैल्यू हमें यहाँ पे एज एन वाइल्ड कार्ड यहाँ पे एक्सेप्ट हो जाएगी और ये वैल्यू हमें यहाँ पे रिट्रीव हो रही है। तो मैं अगर यहाँ पे एंटर हिट करता हूँ तो वैल्यू यहाँ पे वन आनी चाहिए जो यहाँ पे पास हुई है। देखिए वन आ रही है ना, यहाँ से मैं कुछ भी पास करूँगा, जैसे मैं यहाँ पे फाइव का पास कर देता हूँ तो वो वैल्यू मुझे यहाँ पे मिल जाएगी। ये देखिए फाइव। तो जो भी चीज़ आप यहाँ पे हिट कर रहे हैं, जो भी वैल्यू आप यहाँ से पास कर रहे हैं, वो वैल्यू मुझे यहाँ पे मिल रही है। दैट मीन्स इसका ये बेनिफिट ये है कि अब इसके थ्रू हम यहाँ पे उस पोस्ट को यहाँ पे जो है फाइंड कर सकते हैं, सर्च कर सकते हैं डेटाबेस में जिस पोस्ट को एडिट करने की यहाँ पे रिक्वेस्ट यहाँ पे पास हुई है। दैट मीन्स अभी हम यहाँ पे पोस्ट वन को यहाँ पे एडिट करना चाहते हैं, ठीक है। तो ये यहाँ पे एडिट, यहाँ पे पोस्ट हमें मिल रही है, तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, हम यहाँ पे पोस्ट क्लास को कॉल करेंगे, फाइंड, क्या फाइंड करो, पोस्ट विद एन आईडी, जो आईडी हमें वहाँ पे पास हुई है, और, और यहाँ पे हम उसको पोस्ट वेरिएबल में पास कर देंगे, ठीक है। ये देखिए अभी मैं इसको रिटर्न करवाता हूँ डॉलर पोस्ट को, तो जो पोस्ट फर्स्ट पोस्ट है, ये देखिए मैं यहाँ पे भी ज़रा पहले इस पोस्ट को एंटर हिट कर देता हूँ तो दोनों चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। हमारे पास जो दो वैल्यूज़ यहाँ पे मिलेंगी, ये देखिए फर्स्ट ब्लॉग पोस्ट, ये डिस्क्रिप्शन है इसकी, क्रिएट एंड अपडेट, ये जो चीज़ है, ठीक है, ये मिल रही है यहाँ पे। और यहाँ पे मैं अगर इसको डेटाबेस में भी शो कराऊँ तो डेटाबेस में भी जो वैल्यू है वो एग्जैक्टली यहाँ पे मिल जाएगी। ये देखिए first blog post, this is small description, ये आ रही है ना। तो अब अगर मैं यहाँ से सेकंड पास करता हूँ तो यहाँ पे सेकंड पोस्ट की जो वैल्यू है वो मिल जानी चाहिए, ठीक है। कितना क्लियर है ये चीज़, कितनी ईजियर हो जाती है ये चीज़ें यहाँ पे। तो अब हम क्या करेंगे, ये जो पोस्ट अब हमें यहाँ पे मिली है, ठीक है, एक चीज़ मैं और मेंशन कर देना चाहता हूँ यहाँ पे, क्या हो क्या हो अगर कोई पर्सन यहाँ पे इस तरह से कोई आईडी यहाँ पे एंटर हिट करें जो एक्चुअल पे वो रिकॉर्ड ही एग्जिस्ट ना करे, तो उस चीज़ को हम कैसे हैंडल कर सकते हैं, ठीक है। तो ये भी हम आने वाली वीडियो में सीखेंगे। तो टिल देन अभी देखिए, अब हमें ये जो वैल्यू, ये पोस्ट हमें जो यहाँ पे मिल रही है, तो अब हम यहाँ पे अपने व्यू में इसको पास कर देंगे कॉम्पैक्ट फंक्शन के थ्रू, और यहाँ पे पोस्ट इसको पास कर देंगे, ठीक है। अब जाते हैं अपने फॉर्म में, तो जैसे टाइटल है तो टाइटल में हम यहाँ पे वैल्यू सेट कर देते हैं, डॉलर पोस्ट क्या चाहिए, टाइटल, और उसके बाद डिस्क्रिप्शन भी हमें यहाँ पे चाहिए, तो dollar post description, that's it. अब ज़रा अपने फॉर्म को देखते हैं, मैं रिफ़्रेश करता हूँ तो हमारा जो फॉर्म है ये देखिए ऑटोमेटिकली पॉपअप हो गया वो वैल्यूज़ के साथ, जो पोस्ट में वैल्यूज़ जो है आपने यहाँ पे डाली है। तो मैं सेकंड यहाँ पे आईडी पास करता हूँ तो सेकंड पोस्ट की यहाँ पे देखिए वैल्यू शो हो रही है। तो मैं थर्ड यहाँ पे हिट कर रहा हूँ तो थर्ड पोस्ट की जो वैल्यूज़ है वो फॉर्म में ऑटोमेटिकली यहाँ पे आ रही है। होप आपको जो है चीज़ें क्लियर हो रही होगी, ज़्यादा इसमें डाउट करने की ऐसा कोई आ, मतलब प्रॉब्लम या कंफ्यूजन वाला ऐसा कोई ये चीज़ नहीं है, ठीक है। अब देखिए, अब जो मेन बात है, जैसे मैंने कहा था कि अब अगर हमें फॉर्म को जो है अपडेट करना है तो पहले देखिए राउट क्या होगा। PATCH request के साथ आप हिट करेंगे पोस्ट स्लैश आईडी, तो हमारा जो फॉर्म है पोस्ट स्लैश क्या रहेगा, आईडी मतलब आइडेंटिफायर। तो ये वैल्यू हमारे पास यहाँ पे आ रही है dollar post ID, that's it, हमारा फॉर्म सही जा रहा है। और दूसरा हमने कहा था यहाँ पे हम डालेंगे PATCH जो मेथड हमारा रहेगा। अभी क्या है कि आपने नॉर्मल जो देखा होगा प्रोसीजर, हम पोस्ट और गेट इन दो रिक्वेस्ट को जो है ब्राउज़र के थ्रू हिट करते हैं या जो है सबमिट करते हैं, लेकिन PATCH या पुट ये चीज़ें जो है laravel में नहीं है आपके लिए। तो क्या ये चीज़ सपोर्ट करती है? अगर सपोर्ट करती है तो किस तरह से हम इसकी वैल्यू को सबमिट कर सकते हैं, आइए चलिए देखते हैं ज़रा। तो अगर मैं इस फॉर्म को जैसे रिफ़्रेश करता हूँ और मैं यहाँ पे इसका रिसोर्स मैं आपको इंस्पेक्ट करके दिखाता हूँ, तो यहाँ पे आप देखेंगे, तो मैं ज़रा फॉर्म को इंस्पेक्ट कर लेता हूँ। ये देखिए फॉर्म का मेथड हमारा PATCH है और एक्शन पोस्ट स्लैश वन जो आईडी हमारा सबमिट होने चाहिए ये वहाँ पे जा रहा है, ठीक है। तो वहाँ पे ये सबमिट होना चाहिए। तो क्या होता है ज़रा अगर हम इस तरह से इसको यहाँ पे सबमिट करते हैं और मैं पोस्ट करने की यहाँ पे कोशिश करता हूँ, ये देखिए ये ऑटोमेटिकली रीडायरेक्ट हो गया वापस मुझे विद इन गेट रिक्वेस्ट। तो दैट मीन्स कि ब्राउज़र ये चीज़ सपोर्ट नहीं करता है। ये जो मेथड हम PATCH यहाँ पे उसको पास कर रहे हैं, ये चीज़ यहाँ पे उसको आइडेंटिफाई नहीं हो पा रही है कि आप एक्चुअल तौर पे करना क्या चाहते हैं। तो हम यहाँ पे इसको कैसे हैंडल करेंगे, तो इसके लिए मैं यहाँ पे इसको रख देता हूँ मेथड हमारा पोस्ट ही, लेकिन यहाँ पे यूज़ करेंगे हम laravel का एक हेल्पर। जैसे देखिए मैंने यहाँ पे C S R F token ये जो फील्ड यहाँ पे यूज़ की है क्रॉस जो ब्राउज़र इफेक्ट्स या अटैक्स जो होते हैं उसके लिए। तो इसी तरह से जो है जब आपका मेथड आपने जैसे यूज़ करना है ये PATCH या पुट, तो इसके लिए भी हम एक laravel का हेल्पर यूज़ करेंगे। तो उसके लिए जो हेल्पर यूज़ होता है वो होता है मेथड अंडरस्कोर फील्ड, और यहाँ पे हम उसको बताएंगे कि हम एक्चुअल तौर पे चाहते क्या है। ये देखिए हम यहाँ से तो क्या कर रहे हैं, उसको मेथड बता रहे हैं फॉर्म का पोस्ट, लेकिन सीक्रेटली हम उसको बता रहे हैं कि हम एक्चुअल तौर पे क्या चाहते हैं, हम एक्चुअल पे PATCH request यहाँ पे हैंडल करना चाहते हैं। तो इसके अकॉर्डिंगली आप राउटिंग कीजिए।
ठीक है। तो अब जाके अगर मैं इसको रिफ़्रेश करता हूँ दोबारा से हमारा जो फॉर्म है, तो अगर मैं इसका रिसोर्स यहाँ पे आपको व्यू करवाऊँ, ये देखिए मैं थोड़ा सा जूम करवा के दिखा देता हूँ। ये देखिए input type hidden with method, और यहाँ पे वैल्यू हमारे पास क्या आ रही है, ये आ रही है उस हेल्पर से, ये PATCH, ये जो वैल्यू हमारे पास आ रही है। ठीक है, तो ये कितना क्लियर है। तो अब हमारे पास, अब अगर मैं यहाँ पर इस, इस मेथड को हिट करता हूँ, ये देखिए change first blog post change, तो दैट मीन्स अब मैं राउट्स में दोबारा ले जाता हूँ, तो PATCH request जब हैंड, आ, हम हिट करेंगे इस यूआरएल पे, तो हम किस मेथड को हिट करेंगे कंट्रोलर में, अपडेट को। तो यहाँ पे मैं सिंपली क्या कर देता हूँ, रिटर्न रिक्वेस्ट, और हमारे पास जो भी जितनी भी रिक्वेस्ट आई है वो सारा डेटा ज़रा हमें वापस मिल जाए। ठीक है, जब हम अपडेट मेथड पे यहाँ पे हिट करेंगे तो रिफ्रेश करते हैं वन मोर टाइम, और अब मैं यहाँ पे कर देता हूँ change, okay, then hit update, और अब देखते हैं हमें वैल्यू मिल रही है। यस, मेथड PATCH टोकन हमारे पास आ रहा है। टाइटल देखिए with an updated value, updated value के साथ हमारे पास वो टाइटल मिल रहा है, और डिस्क्रिप्शन हमारे पास जो थी वो यहाँ पे मिल रही है। ठीक है, तो दैट मीन्स अब अगर हम दोबारा से यहाँ पे जाते हैं, अब हमारे पास यहाँ पे वैल्यू आ रही है, तो अब हम क्या करेंगे, सबसे पहले तो जैसे हमारे पास जो वैल्यू वहाँ पे आ रही है एज एन आईडी हम यहाँ पे एक्सेप्ट करेंगे, और वापस यही चीज़ हम यहाँ से फाइंड करेंगे उस आईडी के बेस पे उस पोस्ट को, और फिर यहाँ पे पोस्ट का जो टाइटल है वो हम करेंगे, जो रिक्वेस्ट पोस्ट का जो टाइटल है that is equal to request title, clear. और जो डिस्क्रिप्शन है, description that is equal to this description. ठीक है, तो ये वैल्यू हमारे पास फॉर्म में जो वैल्यू है वो हमारे पास यहाँ पे पास हो रही है, वो हम इसमें जो हमारे पास पोस्ट का जो ऑब्जेक्ट है उसमें पास कर देंगे, और वो वैल्यू को क्या कर देगा, अपडेट कर देगा। ठीक है, और उसके बाद अब हम कहाँ रीडायरेक्ट होना चाहते हैं, जब हमारे पास ये चीज़ हो जाए तो पहले तो हम पोस्ट को यहाँ पे क्या कर देंगे, सेव कर देंगे। उससे सेव हो जाने के बाद अब हम बेसिकली तो जाना चाहिए, उसका सिंगल व्यू खुलना चाहिए कि जैसे जो भी पोस्ट में अपडेट हुई है, किस भी पोस्ट को अपडेट किया है, तो वो होगा शो मेथड। तो फिलहाल हमने इस चीज़ के लिए ये चीज़ अभी नहीं की है कवर, तो हम क्या करेंगे, सारी पोस्ट में दोबारा से रीडायरेक्ट हो जाएंगे जितनी भी पोस्ट वहाँ पे एक्चुअल तौर पे भी है। तो हम करेंगे रिटर्न redirect slash post. Clear है? अब हम ज़रा एक बार फिर से अपने फॉर्म को सबमिट करते हैं, ठीक है। तो फर्स्ट ब्लॉग पोस्ट चेंज और डिस्क्रिप्शन छोटी कर देते हैं ज़रा। I think I hit the wrong, yes. यहाँ पे अब मैं इसको हटा देता हूँ, डिस्क्रिप्शन इज अपडेटेड, ओके। और अब मैं हिट करता हूँ अपडेट पोस्ट, तो हमारे पास अपडेटेड वैल्यू आनी चाहिए। ये देखिए फर्स्ट ब्लॉग पोस्ट चेंज, ठीक है। तो ज़रा एक बार फिर से हम किसी दूसरी पोस्ट के साथ ये चीज़ यहाँ पे परफॉर्म करते हैं, स्लैश टू एडिट, तो हमारे पास सेकंड ब्लॉग पोस्ट आ गई है, अपडेटेड चेंज्ड, अपडेट पोस्ट, ये देखिए सेकंड ब्लॉग पोस्ट भी जो है अपडेट होगी। So this is how we can handle the update request, किस तरह से हम फॉर्म का डेटा अपडेट कर सकते हैं। होप यू गाइस आपको काफ़ी हद तक क्लियर हुआ होगा ये चीज़ें, काफ़ी हद तक जो है मैंने बेसिकली या सिंपल जो है ये चीज़ को रखने की कोशिश की है ताकि आपको समझने में बहुत आसानी हो, ठीक है। अब आपके लिए काम, आपके लिए काम क्या है कि सपोज जैसे हम ये पोस्ट को अब एडिट तो हम यहाँ पे कर रहे हैं इस चीज़ को, सो अब आपके लिए टास्क है कि हमें इस पोस्ट को करंटली ऐसे अपडेट करवाने के साथ साथ यहाँ पे एक बटन यहाँ पे लगाऊं जिससे मैं इस पोस्ट को कम्प्लीटली DELETE कर सकूं। सो किस तरह से हम पोस्ट को DELETE कर सकते हैं, किस तरह से इस चीज़ को मैनेज कर सकते हैं, ये मैं सिखाऊंगा आपको आने वाली वीडियो में। तो टिल देन आप प्रैक्टिस कीजिए और मुझे बताइए कमेंट बॉक्स में आपने ये चीज़ कैसे की है, ठीक है। तो वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और हाँ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, take care, thank you, thanks for watching.